सो गाइस, आज के इस वीडियो में हम जानने वाले हैं OEM unlock कितने फ़ोन में ये डिसेबल होता है और कितने फ़ोन में ये इनेबल होता है। तो चलिए जानते हैं इसको हम इनेबल या डिसेबल कैसे कर सकते हैं और इसका क्या काम होता है, इनेबल या डिसेबल करने से क्या हमें प्रॉफिट या लॉस होने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए आपको सबसे पहले डेवलपर ऑप्शन को इनेबल कर लेना है। नहीं आता है तो आपको वीडियो हम बना दिए हैं, देख लीजिएगा। इसके बाद आपको सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद आप देखेंगे एक ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा एडिशनल सेटिंग। एडिशनल सेटिंग, इस पर आपको क्लिक करना है। एडिशनल सेटिंग पर क्लिक करेंगे तो आपको देखिए एक ऑप्शन देखने को मिलेगा नीचे स्क्रॉल करने पर डेवलपर ऑप्शन। डेवलपर ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे तो आपसे एक कैप्चा मांगेगा, जो इसको देखकर इसमें फिल करना है। तो चलिए हम जल्दी जल्दी कैप्चा को डाल देते हैं और इसके बाद आपको यूज़ पर क्लिक करना है। यूज़ पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपको इसको एनेबल करना होगा। जैसे ही आप एनेबल करेंगे तो देखिए एक ऑप्शन आता है OEM unlock. यहाँ पर कितने लोगों का डिसेबल होता है, मतलब ये कुछ दूसरा कलर में आपको दिखेगा। तो इसके लिए आपको डिसेबल या इनेबल करने का ऑप्शन होता है। देखिए हम कैंसिल करते हैं। तो इसको इनेबल करने से क्या होगा या डिसेबल करने से क्या होगा, इसको आप जब इनेबल कर देंगे तो आप इसको इनेबल करके कुछ भी मतलब एक्स्ट्रा फंक्शन इसमें कर सकते हैं। जैसे रैम इंस्टॉल करना हो गया, रैम आकर आप किसी को फेक रैम दिखाना चाहते हैं, आपका रैम चार जी बी है, छः जी बी, आठ जी बी, बारह जी बी दिखाना चाहते हैं, तो वो आप इसको इनेबल करके कर सकते हैं। कोई भी मतलब सिस्टम में अपग्रेड आप कर सकते हैं आप अपने मुताबिक। लेकिन मेरी सलाह है कि आप इसको इनेबल ना ही करें, क्योंकि इसके इसको इनेबल करने पर हैकिंग का चांस ज़्यादा मतलब बढ़ जाता है। तो चलिए उम्मीद है कि समझ गए होंगे। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।